जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dream Achievers Academy पे। एक और न्यू आपकी रिक्रूटमेंट को लेके आए हैं भाई, जो चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट से आपकी आई हुई है। हम बात करते हैं इसके अंदर जो वैकेंसी आई हुई है, जूनियर बेसिक ट्रेनिंग की आई हुई है, जेबीटी की आपके अंदर वैकेंसी आई हुई है भाई। ये डेट आपकी अनाउंस की गई थी तीस छः को, इसके बाद कुछ आपके इसके अंदर चेंज कर दिया है। जैसे बात करते हैं एप्लीकेशन जो डेट थी बीस सात से स्टार्ट होनी थी, चौदह आठ को रहने थे भाई ये क्लोजिंग, और लास्ट डेट थी भाई फ़ी डिपॉजिट की सत्रह, तो ये आठ आठ को साइट आपकी ये ओपन होगी भाई। इसके अंदर मेंशन कर दिया गया है, एक इसका नोटिस भी जारी कर दिया गया है भाई। दो सौ तिरानवे टोटल जेबीटी की पोस्ट हैं भाई, फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक इसके अंदर टीचिंग है भाई। जेबीटी की जनरल कैटेगरी की वन फोर्टी नाइन सीट है, ओबीसी की फिफ्टी सिक्स है, एससी की फिफ्टी नाइन है भाई, ईडब्ल्यूएस की ट्वेंटी नाइन, टोटल पोस्ट हैं टू नाइन्टी थ्री, जिसके अंदर ये फिजिकली हैंडीकैप और ई एस एम की अलग से जो पोस्ट दिखाई हुई हैं ये आपकी मेंशन की गई हैं। आप फॉर्म को जाके W W dot C H D education dot G O V dot in पर जाके भर सकते हो। पे स्केल की बात करें तो पे स्केल है आपका जो rupees nine hundred ninety three hundred to three three four eight double zero plus जो ग्रेड पे है आपका बयालीस सौ का वो आपको ग्रेड पे मिलेगा। जो भी चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटिव के रूल हैं उसके हिसाब से आपकी पे स्केल बनेगी भाई। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट होनी चाहिए और इसके इक्विवेलेंट आपने कोई भी यूनिवर्सिटी वगैरह से डिग्री की हुई हो, डिप्लोमा हो या आपके पास डीएलएड हो, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के आपके पास हो, of not less than two year duration recognise by N C T E, graduate हो या आप पचास परसेंट मार्क्स के साथ बैचलर हो आपकी एजुकेशन, मतलब बीएड और ग्रेजुएशन है वो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। Pass in central teaching test भाई, सी टेट आपका इसके अंदर पास होना चाहिए भाई, ये आपको मेंशन किया गया है भाई, ये चीज़ें ये आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर रहेगी भाई। सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया है भाई, ढाई घंटे का आपका पेपर होगा, डेढ़ सौ नंबर का पेपर रहेगा, जिसके अंदर आपका मार्क किया गया है कि भाई जो क्वालिफाई मार्क है वो टेस्ट के अंदर चालीस परसेंट होने चाहिए सभी कैंडिडेट्स के लिए, उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाए। Oh sorry, no interview will be conducted, interview कोई भी नहीं होगा भाई, जो भी मेरिट लिस्ट होगी उनके हिसाब से आपको ज्वाइनिंग मिलेगी भाई। चालीस परसेंट से कम वालों को इसके अंदर एग्रीगेट नहीं किया जाएगा, लिया नहीं जाएगा। जनरल अवेयरनेस के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग एबिलिटी के पंद्रह आएंगे, अर्थमेटिकल और न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह की आएगी भाई, टीचिंग एप्टीट्यूड पंद्रह का आएगा, इन्फॉर्मेशन जो आईसीटी होता है कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पंद्रह नंबर की आएगी, test of English language comprehension दस के आएंगे, पंजाबी लैंग्वेज का कॉम्प्रिहेंशन दस का आएगा, हिंदी लैंग्वेज का कॉम्प्रिहेंशन दस का आएगा, मैथमेटिक्स का पंद्रह का आएगा, जनरल साइंस का पंद्रह का आएगा भाई, और सोशल साइंस का भी पंद्रह का आएगा। ये टोटल आपका दिया गया है। डिफ़िकल्टी बताई गई है कि भाई आपका जो एग्ज़ाम है वो टेंथ स्टैंडर्ड बेस पे आपके लिया जाएगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो जो चालीस परसेंट जिनके नंबर होंगे वो आप इसमें एलिजिबल हो। नेगेटिव मार्किंग अप्लाई रहेगी भाई, negative marking zero point two five number की नेगेटिव मार्किंग रहेगी अगर आपका रॉन्ग क्वेश्चन आता तो। जो एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो बाइलैंग्वेज एग्जाम आएगा भाई, इंग्लिश और हिंदी दोनों मेथड्स में आप भर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस है भाई आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन आप डालोगे तो उससे आपको पता चल जाएगा। मेरिट लिस्ट जो भी प्रिपेयर की जाएगी रिटन टेस्ट के बाद उसको अपलोड कर दिया जाएगा। जो इनकी मेन वेबसाइट है सी एच डी की C H D education dot G O V dot in पर जाके अपलोड कर दिया जाएगा भाई। एज लिमिट की बात करते हैं तो कैंडिडेट एज लिमिट है भाई इक्कीस साल से सैंतीस साल इसके होनी चाहिए एक एक दो हज़ार तेईस के अनुसार। और एज रिलैक्सेशन है भाई जो सबको मिलते हैं वो एज रिलैक्सेशन मिलेंगे। और इसके अंदर अप्लाई की ये जो बात है वो मैंने पहले भी आपको बता दी है। ये भाई मेन जो डेट थी वो डेट है भाई, बट इस डेट के अंदर कुछ चेंजेस हुए हैं उसकी भी मैं वीडियो बना के डाल देता हूँ थोड़ी देर में। ये आपके भाई होता है जो पूरा आपका गया है, मेन इसके अंदर ये आता है कि जो ये है आपने ये पढ़ना है डेढ़ सौ नंबर का है, जो बिल्कुल मेरे हिसाब से अच्छा स्टैंडर्ड है, दसवीं के स्टैंडर्ड पे आपको दिया जाएगा। और ये चंडीगढ़ के अंदर जेबीटी की जो टोटल पोस्ट आई हुई हैं इसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अंदर आपकी जेबीटी हो, डीएलएड हो या आपने ग्रेजुएशन के साथ आप बीएड किया हो तो वो भी अप्लाई कर सकता है। इसी तरह की हर लेटेस्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल ड्रीम अचीवर्स अकेडमी को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड के साथ शेयर करें। धन्यवाद।